दोस्तो सब्सक्राइब कीजे मेरे चैनल को और बैल आइकन को दबाएए मेरे चैनल के लेटेस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तेमस्कार दोस्तो मेरा नाम धिशूर क ons आपलाईबो मेरे चैनल पे यानि किशूर कुमार बैन्र जी पे ये वीडियो उनलों के लिए important है जो लोग job पड़ते हैं computer related या फिर students है या फिर YouTube content creators है हमें अपने business clients को regularly ही अपना data या फिर record stats ये screen record करके देना पड़ता है और अगर हम students हो तो हमें कभी कबार अपना homework या फिर कुछ explanatory notes screen record करके अपने दोस्तों के साथ share करना पड़ता है या फिर उनसे learn करना पड़ता है वो भी हमें कभी कबार send करते हैं और अगर हम YouTube content creator हो तो हम videos, कुछ videos, explanatory videos बनाते हैं तब हमें screen record की ज़वरत पड़ती है desktop या laptop में screen record करने के लिए हम chrome store में कोई भी application, screen recording application install कर लेते हैं मगर chrome browser में अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा applications install कर हुए तो chrome browser बहुत heavy हो जाता है और उसका loading speed कम हो जाता है और अगर आपका RAM और processing speed कम रहे तो वो आपके chrome और slow browse करेगा और video जब आप screen record करेगे तो वो lag करेगा और यह होता है बहुत ही बड़ा दिक्कत future में जो आपको देखने को मिलती है और problem रहता है कि ज़्यादा तरही जो application screen recording applications रहता है उसका output webm में रहता है और webm अगर आपका जिनको भेज रहे हो उनके device में वो valid नहों तो वो video खुलेगा नहीं तो इसके लिए हमें MP4 format यूनिवर्सल format होता है तो हमें SS screen recorder की ज़ोड़त परती है जो MP4 में आपका चीज दे तो जादा तर हम फिर क्या करते है कि webm को फिर MP4 में convert करके फिर हम भेजते हैं तो हमें time consume हो जाता है convert करने में तो आज हम एक ऐसे software के बारे में बात करेंगे और मैं direct आपको hands-on tutorial भी दूंगा उसका उस software का नाम है active presenter और उससे तीन फाइदे आपको directly मिलेंगे वो है number one के यह बहुत ही lightweight है number two यह MP4 format में आपको direct output देता है और number three इसमें कोई watermark नहीं रहता है तो चलिए आप हम hands-on tutorial कर ल देना है और कैसे आपको screen over करना पड़ता है तो अब आप लाइब हो मेरे laptop पे और आपको बस active presenter डाउनलोड लिखना है अब हम देखेंगे किस तरीके से active presenter को download करते है तो active presenter डाउनलोड लिखना है Google में और जो पहला option आएगा download atomy systems उसी पे क्लिक करना है atomy systems active presenter का owner है तो इसे क्लिक करना है तो आपको बाए तरफ जैसा दिख रहा है Windows का option है और डाइने तरफ Mac का option है अगर Mac का OS है तो Mac वाला version डाउनलोड करेंगे और अगर आपका Windows है 7, 8, 8.1 और 10 तो आप इसे डाउनलोड करोगे और फिर install करोगे क्योंकि मैंने download कर लिया है और मैंने install कर लिया है तो मैं आपको इसके बात का step दिखाऊंगा कि किस तरीके से Active Presenter को use किया जाता है तो वो हम पहले वीडियो में देखेंगे आगे तो दोस्तो आपका Active Presenter डाउनलोड और install होने का बाद ऐसा दिखेगा और आपको इसमें click करना है सबसे पहले तो आपको ऐसा एक presentation मिलेगा जहाँपे आपको सबसे पहले record वीडियो में click करना है record वीडियो में click करने का बाद आपको आपका ये window खुलेगा जहाँपे full screen का option कर दिए हुआ है और आपको अगर दिया हुआ है और आपको अगर और अगर बी सात में रिकॉर्ड करना है तो इसksi में आप जो भी burnysанич ऐसे ब्रावजर स्वेमे सजब्सांगर रेकॉर्ड करना चाहूं जबुक्न करते हुआ लुए और लुए ज़ाना है और से श्टॉप करना है हमें तो स्टॉप करने के वाद आपका कुछ इस तरीके का बनेगा यह चीज आपको दिखाई देगा प्रिव्यू करना चाहते औहुए recording को तो यहां से आप play button दबा के preview कर सकते हो गया का recording और export करना है विडियो को, तो export का option यहां दिया हुआ है वहाँ click करना है और आपको video में click करना है एक नाम देना पढ़ेगा, अलग नाम दीजेगा, क्योंकि एक नाम रहेगा तो बो रिप्लेस कर देगा नेक्स वीडियो का अगर आप दो वीडियो बना रहे हो तो दोनों का डिफेंट नीम रहना चाहिए नाम रहना चाहिए उसके बाद आपको हम रिकॉड कर रहे हो तो इस तरीके से हम रिकॉड करते हैं दोस्तो होप लिजेए असे अलाव मेरे साथ सोच़ owners कर सकते हो में आसे वीडियो के अलाव ट्रावल विडियो सब्रामा वीडियो बनाता हूं तो जूर है यह चैनलुकर साथ हमें यह ज़्यूत का द